ये जो बोल रहे हैं वो किस तरीके की हिंदू है पहले देखना चाहिए। अच्छा ठीक है, हम लोग निमंत्रण पत्र मिलने के बाद भी वहां जाने से इनकार कर दिए हैं, तो इसलिए अगर हम एंटी हिंदू है तो शंकराचार्य वो क्या होते हैं? तो मोदी जी का असली आचार्य है, बाकी शंकराचार्य कुछ नहीं है। तो देश में के एक ही हिंदू बचे हैं मोदी जी, और उन मोदी जी के जितने चमचो हैं वही सब हिंदुस्तान के हिंदू है। पिछले चुनाव में मान लीजिए 2019 के चुनाव में तिरसठ फीसद लोग मोदी जी के खिलाफ वोट दिए थे। तो इसमें यह साबित होते हैं सारे हिंदू मोदी जी की जेब के अंदर रखे हुए पेटेंट नहीं है। और मोदी जी ये पहले नेता जो आए हैं हिंदुस्तान में हिंदू धर्म को और हिंदू हिंदू धर्म की जो सोच, ये सब चीजों को धकेलते हुए, धज्जियां उड़ाते हुए हिंदू धर्म को एक चुनावी मुद्दा बनाने जा रहे हैं। आज से नहीं, बराबर। हिंदू धर्म के साथ मैं कहूंगा जब बीजेपी पार्टी खुद एक खिलवाड़ ना करे, बीजेपी पार्टी खुद हिंदू धर्म का धज्जियां उड़ा रहे हैं, कुएं के अंदर मेढक की तरह। हिंदू धर्म की सोच नहीं है। हिंदू धर्म एक समुंदर है, ये समुंदर को समुंदर में रखना रहने दीजिए। मोदी और उनके साथियों ने हिंदू धर्म को कुएं की मेढक की तरह बनाना चाहते हैं। हिंदू धर्म का सबसे ज्यादा अपमान ये बीजेपी पार्टी खुद करते हैं। राम का अपमान ये बीजेपी पार्टी खुद करते हैं। वही राम जो दशरथ की बेटा, वही राम जो घर घर में लेटा, वही राम जगत पसेरा, वही राम सबसे न्यारा। मोदी जी खुद राम की अवतार बनना चाहते हैं। लोगों को आंखों में धूल झक कर मोदी खुद राम के अवतार बनना चाहते हैं। राम धर्म, राम राज्य और राम की महात्मा जो महत्व है, वो महत्व को ये मोदी और उनके साथियों ने सारे दुनिया के अंदर धजिया उड़ाते हुए अपमान कर रहे हैं। अगर हिम्मत है तो राम और रामायण धर्म और आपके पार्टी और ये पार्टी की सोच सबको लेकर आम लोगों में चर्चा क्यों नहीं होते हैं? मोदी आए बैठे और हिंदुस्तान के आम लोग उनको पूछे, इसका अवसर मोदी देगी? तो राम नाम को बड़ी सोची समझी तरीके से चुनावी मुद्दे में खींचकर असलियत में ये बदनाम कर रहे हैं। मैं बिल्कुल ये कहना चाहता हूं।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।